नमस्कार, स्वागत है आप सभी का ई विद्या चैनल नंबर टेन पर। मैं हूं देवेंद्र त्रिपाठी। आज की इस कक्षा में, आज के सत्र में क्लास टेंथ के कक्षा दसवीं के छात्र विद्यार्थी आज पढ़ेंगे एक कविता जो कि सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी ने लिखी है। कविता एक कविता एक नहीं है, चैप्टर एक है और कविताएं दो हैं। कविताओं का जो टाइटल है वो आपको बता दें, कविताएं हैं उत्साह और दूसरी कविता है अट नहीं रही है। और ये कविता पढ़ाने के लिए हमारे साथ जुड़े हैं आशीष कुमार, जो एक्स जेपीएफ हैं और दिल्ली विश्वविद्यालय में रिसर्च स्कॉलर हैं और बहुभाषिकता पर रिसर्च कर रहे हैं। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद।
जी, और बहुत बहुत स्वागत हम करेंगे अपने दर्शकों का, अपने छात्रों का जो हमारे साथ जुड़ते हैं लगातार इस तरह से सत्रों में और अपनी जो ज्ञान की पिपासा है या प्यास है उसको बढ़ाते हैं और यहाँ से उसका हम प्रयास करते हैं उसको पूरा करने के लिए और हमारे एक्सपर्ट उसके लिए प्रयास करते हैं लगातार। आप जानते हैं ये इंटरैक्टिव लाइव सेशन है, इसमें आप अलग अलग माध्यमों से हमसे जुड़ सकते हैं, अपने प्रश्न या अपनी प्रतिक्रियाएं हम तक पोस्ट कर सकते हैं। उसके लिए आप मोबाइल नंबर और ईमेल एड्रेस नोट कर सकते हैं। मोबाइल नंबर है double eight double zero double four zero double five nine, जो आपकी स्क्रीन पर भी फ्लैश हो रहा है, आप देख सकते हैं। साथ ही साथ आप हमें हमसे जुड़ सकते हैं अपने ईमेल के ज़रिए भी, जो है D T H dot class ten at the rate C I E T dot N I C dot I N. और ज़्यादा देर न करते हुए मैं सर से आग्रह करूंगा कि आज के सत्र की शुरुआत करें और सबसे पहले वो आज के विद्यार्थियों को, आज के सत्र में विद्यार्थियों को क्या पढ़ाने वाले हैं।
तो क्योंकि आज हम निराला की कविता पढ़ेंगे, तो कविता पढ़ने से पहले हमें ये जान लेना चाहिए कि कविता आखिर होती क्या है।
जी, जी।
तो बच्चों, साहित्य के जो रूप हैं हिंदी में, उसमें हम देखते हैं कि गद्य है, पद्य है और एक मिश्रित जो गद्य पद्य का रूप है उसे हम चंपू काव्य के रूप में जानते हैं। तो आखिर गद्य और पद्य में अंतर क्या है जिससे हम एक को कविता कहने लगते हैं, एक को कहानी, उपन्यास और अन्य विधाओं में बांट देते हैं। इस विषय को हमें समझना चाहिए कि गद्य पद्य से अलग कैसे है या पद्य गद्य से अलग कैसे है। प्रारंभिक दौर में जब विद्वानों ने देखा कि गद्य और पद्य क्या है, तो उन्होंने कहा कि छंद में जो है, जो छंद में बंधा हुआ है वो पद्य है। परंतु जब हम आधुनिक कविता को देखते हैं तो वो छंद मुक्त हो गई। निराला का इसमें बहुत अच्छा योगदान रहा है कि निराला ने छंद मुक्त कविता को बढ़ावा दिया और प्रस्तुत किया। ये कह सकते हैं कि हम निराला के द्वारा ही हम पाते हैं कि हिंदी साहित्य में छंद मुक्त कविता आ रही है। तो हम देखते हैं कि किस तरीके से जब छंद और गैर छंद यानी छंद मुक्त कविता को हम देखते हैं तो हम पाते हैं कि जब छंद मुक्त हो गई तो फिर वो गद्य का रूप ले ली, ले लिया है कविता ने। तो हम पाते हैं कि दोनों में छंद का अंतर नहीं बचा है, क्योंकि जब कविता ही छंद मुक्त हो गई तो छंद के माध्यम से हम पद्य को विश्लेषित नहीं कर सकते हैं। इसलिए हम देखते हैं कि गद्य और पद्य में एक विशेष जो अंतर है वो है व्याकरण का।
अगर कोई भी काव्य या कोई भी साहित्य रूप जो है वो अगर व्याकरण की दृष्टि से हम देखें तो अगर व्याकरणिक रूप से सही है तो उसे हम गद्य कहेंगे, और यदि व्याकरणिक रूप से सही तरीके से नहीं लिखा गया है, जैसे कि कहते हैं कि राम जा रहा है, या हम ये कहें कि जा रहा है राम, तो ये कविता पद में आ जाता है और जा रहा है राम जो है वो पद के रूप में हम देखते हैं, एक काव्यात्मक शैली के रूप में हमें दिखाई देता है। वहीं हम पाते हैं कि राम जा रहा है वो गद्य की शैली में है। तो जहाँ पर भी व्याकरण के नियमों का उल्लंघन हो रहा है उसे हम कविता के रूप में देखते हैं। तो अब हम देखते हैं कि हिंदी साहित्य में कविता कैसे शुरू हो रही है, कहाँ से हम हिंदी साहित्य में आगे जाके कविता को हम पाते हैं। तो हम स्लाइड में देखते हैं कि हिंदी साहित्य के इतिहास को जब हम देखते हैं तो इसकी शुरुआत संवत 1050। विद्यार्थियों, हम एक चीज़ ध्यान दें कि संवत और सन में क्या अंतर है। तो ईस्वी में जब हम सत्तावन वर्ष जोड़ देते हैं तो वो संवत बन जाता है। तो हिंदी साहित्य का इतिहास जो है संवत 1050 यानी कि ईस्वी में अगर हम देखें तो नौ सौ तिरानवे ईस्वी के आसपास के समय से शुरुआत हम पाते हैं और आज तक हिंदी साहित्य का इतिहास निरंतर रूप में चलता ही जा रहा है। तो सबसे पहला काल जो है जिसमें हम पुरानी कविताएं हैं जो जिसमें हम आदिकाल को पाते हैं, आदिकालीन जो कविताएं हैं जिसमें युद्ध हो रहे हैं, अलग अलग राजा महाराजाओं की जो कहानियां हैं वो हम जो कविता के रूप में पाते हैं वो आदिकाल में पाते हैं। तो इसका जो समय सीमा है वो संवत 1050 से 1375 ईस्वी संवत तक हम पाते हैं। इस काल की जो विशेषता है वो यह है कि इसमें वीर गाथाओं के का वर्णन हो रहा है, क्योंकि वो जो काल है उसमें राजा के अंदर में ही कवि वगैरह पाए जाते थे। तो हम पाते हैं कि इसमें वीर वीरों की गाथाएं यानी कि राजा जो योद्धा हैं उनकी जो गाथाएं हैं उसका वर्णन किया जा रहा है। इसके बाद हम देखते हैं कि इसका अगला भाग है मध्यकाल, जिसको हम संवत 1375 से 1700 संवत तक हम पाते हैं, जिसमें पूर्व मध्यकाल जिसे हम भक्ति काल के रूप में जानते हैं, जिसमें राम भक्त कवि, कृष्ण भक्त कवि आदि पाए जाते हैं। इसके दूसरे भाग को हम उत्तर मध्यकाल यानी रीति काल के रूप में जानते हैं, जिस जिसका समय सीमा है 1700 से 1900 संवत तक। इसके बाद हम देखते हैं कि आधुनिक काल, तो आधुनिक काल की जो समय सीमा है वो भारतेंदु के आने से शुरू होती है। तो हम पाते हैं कि भारतेंदु 1850 के आसपास से ईस्वी के आसपास से आते हैं और निरंतर उनके ही नाम से भारतेंदु युग शुरू होता है और वहीं से ब्रज भाषा की जगह खड़ी बोली ले लेती है और धीरे धीरे हिंदी साहित्य का विकास होता चला जाता है। तो हम भारतेंदु युग को जो जब देखते हैं तो भारतेंदु का जो काल है वो 1850 ईस्वी से 1900 ईस्वी तक रहता है।
इसके बाद के काल को हम देखते हैं कि 1900 से 1920 में द्विवेदी युग चल रहा है। उसके बाद आता है हमारा छायावाद, जिसमें निराला को हम पाते हैं। इसके बाद क्योंकि निराला, क्योंकि एक समय में हम किसी कवि या लेखक को नहीं बाँध सकते हैं, हम देखते हैं कि प्रगतिवाद में भी निराला निरंतर ही पाए जा रहे हैं। यही कारण है कि वो छंद मुक्त कविता को लिखते हैं प्रगतिवाद में और आगे एक निरंतर उनकी जो सोच है वो उनकी कविताओं में निरंतर दिखती है शोषण के विरुद्ध उनका आना। तो हम पाते हैं कि प्रगतिवाद जो है 1936 से 1943 तक रहता है। इसके बाद हम प्रयोगवाद को देखते हैं 1943 से 1950 और इसके बाद नई कविता और साठोत्तरी कविता के रूप में हिंदी साहित्य का इतिहास चलता चला जाता है। तो हम हम सीधे अपनी कविता पे आने से पहले एक बार निराला जी का परिचय देख लेते हैं। सूर्यकांत त्रिपाठी निराला का जन्म बंगाल के महिषादल में सन 1899 में हुआ। वे मूलतः गढ़ा कोला जिला, उत्तर प्रदेश, जो कि उन्नाव जिला पड़ता है, के निवासी थे। निराला की औपचारिक शिक्षा नौवीं तक महिषादल में ही हुई। औपचारिक शिक्षा से तात्पर्य है कि वो स्कूल वगैरह कक्षा नौवीं तक ही गए। उन्होंने स्वाध्याय से संस्कृत, बंगला, अंग्रेजी का ज्ञान अर्जित किया। वे संगीत और दर्शन शास्त्र के गहरे विद्वा अध्येता थे, यानी कि अच्छे से वो वो पढ़ते थे संगीत और दर्शन शास्त्र को। रामकृष्ण परमहंस और विवेकानंद की विचारधारा ने उन पर विशेष प्रभाव डाला, जिसका हम जिसको हम उनकी कविताओं में भी देखते हैं। निराला का परिवार जीवन दुखों और संघर्षों से भरा। आत्मीय जनों की असामयिक निधन ने उन्हें भीतर तक तोड़ दिया। साहित्यिक मोर्चे पर भी उन्होंने अनवरत संघर्ष किया। सन 1961 में उनका देहांत हो गया। उनकी कविताओं को अगर हम काव्य को देखें तो हम पाते हैं कि अनामिका, परिमल, गीतिका, कुकुरमुत्ता और नए पत्ते उनकी मुख्य जो कविता हैं जो संग्रह के रूप में सामने आती हैं वो हैं। इसके अलावा उन्होंने उपन्यास, कहानी, आलोचना और निबंध लेखन में भी उनकी ख्याति विस्मरणीय है, यानी कि उन्हें अन्य विधाओं में भी हम जानते हैं कि उन्होंने कहानी, उपन्यास, आलोचना, निबंध आदि विधाओं में भी साहित्य को लिखा। निराला रचनावली के आठ खंडों में उनका संपूर्ण साहित्य है। निराला विस्तृत सरोकार के कवि हैं। दार्शनिकता, विद्रोह, क्रांति, प्रेम की तरलता और प्रकृति का विराट तथा उदात्त चित्र उनकी रचनाओं में उपस्थित है। हम देख देखेंगे कि उत्साह और अट नहीं रही है कविता में। हम देखते हैं कि प्रकृति और प्रकृति के माध्यम से उन्होंने पूरे प्रकृति के चित्रण को प्रस्तुत किया है। इसके बाद उनके विद्रोही स्वभाव ने कविता के भाव जगत और शिल्प जगत में नए प्रयोगों को संभव किया। छायावादी रचनाकारों में उन्होंने सबसे पहले छंद मुक्त का प्रयोग किया। जैसा कि पहले बताया कि छंद और छंद मुक्त जो कविता है उसमें सबसे पहले जो है निराला ने ही छंद मुक्त कविता को प्रस्तुत किया है।
शोषित, उपेक्षित, पीड़ित और प्रताड़ित जन के प्रति उनकी कविता में जहाँ गहरी सहानुभूति का भाव मिलता है, वहीं शोषक वर्ग और सत्ता के प्रति प्रचंड प्रतिकार का भी भाव है। तो वही है, जब प्रकृति जब प्रगतिवाद के रूप में युग में जब जा रहे हैं निराला, तो हम वो पाते हैं कि कहीं ना कहीं शोषित का जो शोषित वर्ग है उसके प्रति सहानुभूति और शोषण करने वालों के प्रति जो प्रतिकार उनका दिखाई देता है, वो कविता में स्पष्ट रूप में दिखाई देता है। तो बच्चों, सबसे पहले हम उत्साह कविता को पढ़ते हैं। तो उत्साह कविता में जो है हमें सबसे पहले ये समझना चाहिए कि गर्मी का जो समय चल रहा है, उसके बाद जब गर्मी बहुत ज़्यादा हो जाती है तो हम चाहते हैं कि बारिश हो, बारिश हो। उसी चित्र उसी का चित्रण निराला जी ने अपनी कविता में किया है कि वो चाहते हैं कि बादल आएँ और बारिश हो, जिससे चारों तरफ हरा भरा माहौल हो। तो वही निराला जी कहते हैं अपनी कविता उत्साह में, बादल गरजो घेर घेर घोर गगन धराधर ओ। तो यहाँ पे जो धराधर शब्द है उसका अर्थ बादल से है। तो वो कह रहे हैं हे बादल बरसो। पहली लाइन में उन्होंने कहा है कि बादल गरजो, यानी कि बादल आओ और गरजो, और जो गगन है उसको पूरे गगन में छा जाओ, घेर घेर गगन घोर गगन, यानी कि पूरे गगन में छाकर बरसो। ललित ललित काले घुंघराले बाल कल्पना कैसे पाले। अब वो इसकी यहाँ पे देखेंगे कि मानवीकरण अलंकार का प्रयोग किया गया कि वो बादल की तुलना जो है बच्चे के बालों से करते हैं कि हमने देखा होगा कि बालों बाल जो घुंघराले हो जाते हैं और बादल में भी हम देखते हैं कि गोल गोल जो गुच्छे के रूप में बादल बनते हैं, उसकी तुलना यहाँ पर की गई है। तो स्पष्ट है कि यहाँ पर मानवीकरण अलंकार स्पष्ट रूप से दिखाई दे रहा है। ललित ललित काले घुंघराले बाल कल्पना के से पाले, यानी कि जो बच्चों के बाल होते हैं उसी तरीके से बादल हमें दिखाई दे रहे हैं। विद्युत छवि उर में कवि नवजीवन वाले वज्र छिपा नूतन कविता। अब देखिए कि बादल जो है उसके उर में यानी हृदय में बिजली छुपी होती है। कभी कभी हम देखते हैं कि जब बादल आते हैं तो हम पाते हैं कि बिजली भी कड़क रही है और तेज़ी से आवाज़ हो रही है। नव जीवन वाले, यही वो बादल हैं जो नए जीवन को तैयार कर रहे हैं, यानी कि जब बारिश होती है तो प्रकृति हरी भरी हो जाती है, नया जीवन तैयार होता है। वज्र छिपा नूतन कविता, यानी कि कवि ये कह रहे हैं कि ये उसी तरह है कि किसी नई कविता में वज्र छुपा हो, यानी कि किसी जब नई उत्पत्ति हो रही है, जो नया जीवन आ रहा है, उसमें बिजली जो है वो वज्र के रूप में दिखाई दे रही है।
फिर भर दो बा, बादल गरजो, यानी कि फिर से वो कह रहे हैं कि बादल, हे बादल गरजो और बरस के चारों तरफ हरियाली ला दो और प्रकृति को एकदम अच्छा कर दो, हरा भरा कर दो। इसके बाद अगला जो भाग है कविता का, विकल विकल उन्मन थे उन्मन। अब यहाँ पर उन्मन का तात्पर्य है कि मन ना लगना। विश्व के निषाद निदाह के सकल जन, यानी कि अब जो निदाह शब्द है इसका तात्पर्य है गर्मी से। जब पूरे विश्व में गर्मी यानी पूरे आसपास आपके गर्मी है तो विकल विकल यानी कहीं भी आपका मन नहीं लग रहा है, क्योंकि जब आप देखते हैं कि गर्मी का मौसम होता है, बहुत चारों तरफ पेड़ पौधे हरे भरे नहीं रहते हैं, पत्तियां झड़ जाती हैं और तेज़ गर्मी हमें प्रताड़ित करने लगती है, जिसके कारण हमें कहीं भी मन नहीं लगता है। तो वही वर्णन यहाँ पर किया है निराला जी ने कि विकल विकल उन्मन थे उन्मन, हमारा मन जो है गर्मी की वजह से कहीं नहीं लग रहा था। विश्व के निषाद सकल जन, विश्व में सभी जितने भी लोग हमारे आसपास थे उन सब का सबकी स्थिति यही थी। आए अज्ञात दिशा से अनंत के घन, तप्त धरा जल से फिर शीतल कर दो बादल गरजो। अब ये कह रहे हैं कि यही बात जब वो कविता के माध्यम से कह रहे हैं कभी, तब उसी समय पर अज्ञात दिशा से अनंत घन यानी कि बहुत सारे बादल अज्ञात दिशा से आते हुए उन्हें नजर आते हैं, जो कि जिसके लिए वो कह रहे हैं कि तप्त धरा जल से फिर शीतल कर दो बादल गरजो। अब कभी जब बादल आ गए तो उनको देख कर कहते हैं कि हे बादल, तप्त धरा जो ये गर्म धरती है उसे अपने जल के माध्यम से शीतल कर दो। यानी बादल जब गरजेंगे तो पा, पानी नीचे आएगा तो ज़मीन जो है धीरे धीरे ठंडी होने लगेगी, जो तप्त धरा है धीरे धीरे शीतल होने लगेगी। इसीलिए निराला जी कह रहे हैं कि हे बादल, ये जो तप्त धरा है जो इतने दिनों से गर्म होती जा रही है धरती, उसे शीतल करने का काम करो और बादल गरजो। और गरज गरज के इतना बरसों कि पूरे जो हमारा समाज, जो हमारे आसपास की गर्मी है वो सब मिट जाए और एक बसंत ऋतु का मौसम आए जिसमें पत्ते उगें और चारों तरफ हरियाली हो। इसी का वर्णन हम देखते हैं कि कैसे पहले गर्मी का वर्णन किया है उत्साह कविता में कि पहले गर्मी है, फिर धीरे धीरे बादल आ रहे हैं, बादल को बुला रहा है कवि निराला, और धीरे धीरे फिर जब बादल बरसेगा तो भी धीरे धीरे वहाँ पर हरा भरा मौसम होगा, चारों तरफ हरियाली आएगी, पेड़ पौधे पशु पक्षी किस प्रकार से आगे बढ़ेंगे, मतलब उत्साहित होंगे और हमारे मन को शांति मिलेगी। इस कविता में हम देखते हैं कि गर्मी के मौसम से लेकर बरसात के मौसम तक का वर्णन है। और इसके बाद की जो हमारी कविता है अट नहीं रही है, उसमें हम बच्चों देखेंगे कि बारिश के आने के बाद जब चारों तरफ हरा भरा मौसम हो जाता है तो किस तरीके से हमारे आसपास के जीवन में बदलाव आता है और किस तरह से हम उसका एंजॉय करते हैं या उस उससे हम उत्साहित होते नज़र आते हैं। तो हम अगली कविता को देखते हैं।
अगली कविता है हमारी अट नहीं रही है। अट नहीं रही है आभा फागुन की, तन सट नहीं रही है। तो यहाँ पर जो अट का है, अट शब्द है, उसका अर्थ है सा, सामना करना। यानी कि अब जब बारिश हो चुकी है, बरसात का मौसम बीत चुका है, हमें इस तरह समझना चाहिए कि बरसात के मौसम के बाद किस तरह से चारों तरफ हरियाली होती है, चारों तरफ का माहौल हरा भरा हो जाता है और पशु पक्षी जो हैं वो उत्साहित दिखते हैं, खुश दिखते हैं। एक तरह से खुशहाली का माहौल जो है वो उसका वर्णन किया गया है। तो वही लिखते हैं कि अट नहीं रही है आभा फागुन की, तन सट नहीं रही है। आभा का तात्पर्य होता है चमक। तो वो कह रहे हैं कि चारों तरफ जब हरियाली हो गई है, वो उसका सामना अब नहीं कर पा रहे हैं। चारों तरफ जहाँ भी देखते हैं वहाँ हरियाली हरियाली नज़र आती है और कुछ नहीं नज़र आ रहा है, सिर्फ हरियाली नज़र आ रही है। आभा जो है फागुन की, जो आभा है चमक, फागुन जो माह होता है फरवरी मार्च के बाद का, उसकी उसका वर्णन है यहाँ पर कि आभा जो है, उसकी चमक जो है हरियाली की, वो कहीं ना कहीं मन में समाहित नहीं हो पा रही, इतनी ज़्यादा चमक हो गई है। जब हम किसी तेज़ चमकती हुई चीज़ को देखते हैं तो एक सीमा तक हम उसको देख पाते हैं कि हाँ, एक सीमा तक हमने देखा, उसके बाद वो कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा हो जाती है तो उसे हम लगातार नहीं देख पाते हैं। तो वही कह रहे हैं कि अट नहीं रही है आभा फागुन की, तन सट नहीं रही है। यानी कि वो मन में समाहित नहीं हो पा रही, इतना ज़्यादा हरियाली चारों तरफ बिखरी हुई है। कहीं सांस लेते हो घर घर भर देते हो। अब उन्होंने इस तरीके से वर्णन किया है। यहाँ पे देखिए कि प्रकृति का चित्रण किस तरह से किया है निराला ने। हम पाते हैं कि जब हम बारिश का मौसम होता है तो चारों तरफ प्रकृति में हरियाली आ जाती है, उसकी जो महक है वो हम पाते हैं कि सांस लेते हैं तो हमें महसूस होता है कि चारों तरफ हरियाली है, एक अच्छा साफ वातावरण हमें महसूस होने लगता है। कहीं सांस लेते हो घर घर भर देते हो। तो कवि कह रहे हैं कि जैसे बारिश के बाद का मौसम होता है तो चारों तरफ हरियाली ही हरियाली होती है, वहाँ यहाँ तक कि घर के अंदर भी उस हरियाली का महत्व नज़र आता है। उसकी जो महक है वो हमें मह, मतलब सुगंध जो हमें आती है वो हमें महसूस होती है, उसी का वर्णन किया है। उड़ने को नभ में तुम पर पर कर देते हो। अब देखिए कि यहाँ पर जो पशु पक्षी हैं उसका चित्रण है पक्षियों का, कि उड़ने को नभ में तुम पर पर कर देते हो, कि जो पक्षी हैं वो अब बाहर निकलते हैं, गर्मी क्योंकि ख़त्म हो चुकी है, चारों तरफ अच्छा बसंत का मौसम है, चारों तरफ हरियाली हरियाली है, तो पक्षी भी एक खुल के घूमना चाहते हैं, चारों तरफ घूमते हैं और पर पर कर देते हैं, यानी कि चारों तरफ पक्षी ही उड़ उड़ते हुए नज़र आते हैं।
आँख हटाता हूँ तो हट नहीं रही है। अब वो फिर से वही कह रहे हैं कि जैसे मैं इस दृश्य को देखता हूँ, क्योंकि चारों तरफ पहले बंजर नज़र आता है बारिश से पहले, और जब बारिश हो जाती है तो चारों तरफ हरियाली हरियाली नज़र आती है। तो कह रहे हैं कि आँख हटाता हूँ तो हट नहीं रही है। अब ये ऐसा दृश्य उनके सामने प्रस्तुत हो गया है हरा भरा कि वो चाहते हैं कि ना देखूं, लेकिन उनकी नज़र जो है वो हट नहीं पा रही है। आगे देखते हैं। पत्तों से लदी डाल, कहीं हरी कहीं लाल। अब उन्होंने वर्णन किया है कि किस तरह से जब नई पत्तियां उगती हैं पेड़ों में तो वो लाल होती हैं शुरुआत में, फिर धीरे धीरे हरी होना शुरू होती हैं। तो उस समय का वर्णन है कि जब बारिश हो गई है और धीरे धीरे पत्तियां नई उगना शुरू हुई हैं, तो उन्होंने लिखा है कहीं हरी कहीं लाल। आपने देखा होगा कि बरगद या किसी बड़े वृक्ष को देखते हैं हम तो हम पाते हैं कि जो पत्ती होती है वो शुरुआत में लाल, उसमें लालिमा होती है, जो उसका वर्णन है कि कहीं लाल। तो वो देख रहे हैं कि चारों तरफ कहीं हरा है कहीं लाल है, पत्तों से लदी हुई डाल है, यानी कि बरगद या किसी बड़े वृक्ष को हम पाते हैं तो पूरी डाल जो है वो पत्तों से लद, लद जाती है और चारों तरफ हरा और लाल दृश्य नज़र आता है। कहीं पड़ी है उर में मंद गंध पुष्प माल। उन्हें इस तरह प्रतीत हो रहा है। अब उन्होंने इतना प्रकृति में इस तरह से पूरा दृश्य को देखा है कि उन्हें यह प्रतीत हो रहा है कि किस तरीके से चारों तरफ हरियाली हरियाली है, उसकी महक पूरे में फैली हुई है। कहीं पड़ी है उर में मंद गंध पुष्पमाल। अब वो उन्हें इस तरह से महसूस होने लगा है कि उनके गले में कहीं फूलों की माला पड़ी हुई है जिसकी महक वो निरंतर उनके आ, मतलब निरंतर महक उनकी महसूस करते जा रहे हैं कि इतना पास वो प्रकृति की महसूस कर रहे हैं कि उन्हें ये लग रहा है कि उनके गले में कहीं फूलों की माला पड़ी हुई है जिसकी महक धीरे धीरे उनके अंदर समाहित होती जा रही है। वो निरंतर ही प्रकृति के जो महक है उसका सेवन कर रहे हैं और निरंतर ही उन उनमें पुष्प की गंध की जो है वो निरंतर उनके भीतर जाती जा रही है और वो प्रकृति की बहुत ही नज़दीक महसूस कर रहे हैं। पाट पाट शोभा श्री पट नहीं रही है। अब यहाँ पर जो पाट पाट है वो जगह जगह को दिखा रहा है। शोभा श्री का तात्पर्य है सौंदर्य से भरपूर, यानी जगह जगह जो है वो सौंदर्य से, जो पूरी जगह जगह है वो जहाँ भी देख रहे हैं, कहीं भी उनकी नज़र जाती है, वो पूरी तरह से सौंदर्य से भरी हुई है। उसके बाद है कि पट नहीं रही है। अब जब इन्होंने ये पूरा दृश्य देखा कि चारों तरफ हरियाली हो गई है, पहले जो बंजर नज़र आता था अब वो पूरी तरह से हरा भरा नज़र आ रहा है, जो महक है पेड़ पौधों की वो महसूस कर रहे हैं। वो निरंतर उनके आसपास की जो हरियाली का माहौल है वहाँ से पशु पक्षी जो हैं वो पक्षी उड़ते हुए देख रहे हैं, पशुओं को महसूस कर रहे हैं कि वो कितना उत्साहित हैं चारों तरफ हरियाली से, हरियाली के आ जाने से। तो ये जो बात है वो उनमें कहीं समा नहीं रही है। इतना हरियाली अचानक से वो देख लेते हैं कि उनके मन में ये इस बात को समाने के लिए स्थान नहीं है। कवि कह रहे हैं कि पट नहीं रही, यानी कि जो ये जो स्थिति है ये मेरे अंदर समाहित नहीं हो पा रही है, क्योंकि वो चारों तरफ ही इस नज़ारे को देखते जा रहे हैं। तो बच्चों ये थी हमारी दोनों कविताएं। इसके बाद हम एक बार शब्दार्थ देख लेते हैं, क्योंकि कविता को समझने के लिए शब्द और अर्थ को जानना बहुत ज़रूरी है। तो हम एक बार इसके शब्दार्थ जो मूल रूप से प्रयोग में आए हैं वो एक बार देख लेते हैं। यहाँ पे पहली कविता उत्साह में जो है धराधर शब्द आया है, धाराधर। धाराधर का तात्पर्य यहाँ पे निराला ने बादल के रूप में लिया है, क्योंकि ये पर्यायवाची हमें नहीं मिलता है, लेकिन जो कविता में अर्थ निर्धारित है वो बादल के रूप में दिखाई देता है। इसके बाद हम देखते हैं कि उन्मन जो है वो कहीं मन ना लगना है, निदाह जो है गर्मी को प्रदर्शित कर रहा है, सकल जो है उस उसका तात्पर्य है सबसे, आभा जो है वो चमक को प्रदर्शित कर रहा है, वज्र जो है कठोर को, अट का जो दूसरी कविता में है अट नहीं रही है उसमें अट का तात्पर्य है समाना, यानी कि अपने अंदर प्रविष्ट करना। पाट पाट का तात्पर्य आपने देखा ही कि जगह जगह से है, शोभा श्री सौंदर्य से भरपूर है, और पट का जो तात्पर्य है वो समा नहीं रही से है, यानी कि जो शोभा है वो समा नहीं पा रही है। तो ये थी हमारी आज की कविता।
जी, तो उत्साह और अट नहीं रही है, ये दो कविताएँ सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की थीं। कक्षा दसवीं के विद्यार्थियों ने पढ़ी होंगी कविताएँ, लेकिन कविताओं को कुछ अलग आयाम से, कुछ अलग पहलू से समझाने का प्रयास आज के हमारे एक्सपर्ट ने किया है। और साथ ही साथ हिंदी साहित्य के इतिहास के बारे में आपने जाना है। हिंदी साहित्य का इतिहास अगर हम देखें, जैसा सर ने बताया, लगभग एक हज़ार साल से भी पुराना है और लगातार समृद्ध हो रहा है। और आशा करते हैं आज का सत्र, आप आज का जो पाठ था वो आज के हमारे लर्नर्स को पसंद आया होगा और समझ में आई होंगी चीज़ें। क्या लगता है आपको, कैसी प्रतिक्रिया है इस सत्र के बाद? ज़रूर लिखिए आप हमें ईमेल एड्रेस के माध्यम से या फ़ोन नंबर के माध्यम से, जो आपको शुरुआत में ही बताया था। और अब मैं धन्यवाद कहना चाहूँगा हमारे आज के एक्सपर्ट का।
बहुत बहुत।
सर बहुत बहुत शुक्रिया, हमारे दर्शकों के लिए, हमारे छात्रों के लिए आपने समय निकाला। और चलते चलते अपने व्यूअर से एक इन्फॉर्मेशन सूचना, इन्फॉर्मेशन शेयर करना चाहूँगा जो है पाठ्य पुस्तकों से रिलेटेड। और ये सूचना ये है कि अगर आपने अब तक पाठ्य पुस्तकें प्राप्त नहीं की हैं तो अभी भी विकल्प आपके सामने मौजूद हैं। आप सेल्स काउंटर्स जो अवेलेबल हैं देश के अलग अलग शहरों में, न्यू दिल्ली, अहमदाबाद, बेंगलुरु, कोलकाता और या गुवाहाटी में, यहाँ से पुस्तकें प्राप्त कर सकते हैं। सप्ताह के सातों दिन ये सेल्स काउंटर्स खुले रहते हैं, सुबह साढ़े नौ बजे से शाम छः बजे के बीच में। और घर बैठ कर के आप ऑनलाइन ऑर्डर करना चाहते हैं तो आप जाइए हमारी वेबसाइट पर N C E R T books dot N C E R T dot G O V dot I N और यहाँ पर आप अपनी कक्षा और अपनी पाठ्य पुस्तक चुनिए, घर बैठे ऑर्डर कीजिए, घर पर आपके पुस्तक प्राप्त हो जाएगी। साथ ही आप ऑनलाइन वर्जन यानी सॉफ्ट कॉपी वर्जन पीडीएफ में जो अवेलेबल है उसे डाउनलोड कर सकते हैं। इसके लिए आपको जाना होगा हमारी वेबसाइट्स और एप्लीकेशंस पर। ये हैं N C E R T, ई पाठशाला और दीक्षा। तो यहाँ से पुस्तकें प्राप्त करें और लगातार जो शिक्षा का काम है, शिक्षा का जो अभ्यास है उसको करते रहें और ताकि एग्ज़ाम के समय में आपको किसी तरह की दिक्कत ना आए और अपडेटेड रहें लगातार। बने रहिए ई विद्या के साथ। अगला सत्र हम आपके लिए लेकर आने वाले हैं उर्दू विषय का, कक्षा छठ जो छठवीं के विद्यार्थी हैं उनके लिए, और घोड़े और हिरन की कहानी है ये टॉपिक आज डिस्कस होगा और आप सभी बने रहिए हमारे साथ ई विद्या पर। नमस्कार।